नमस्कार, मैं हूं अनिल कक्कड़ और Desh Ki Baat में आपका स्वागत है। बड़ी सादगी से वो लोग रहते हैं, इंसानियत को बड़ा मजहब कहते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं dera sacha sauda के सत्संगियों की। सादगी से रहना और इंसानियत को मजहब मानकर जीने वाले ये सत्संगी अब एक नए कार्य की ओर बढ़ चले हैं। 9 जनवरी को सुनारिया से पूज्य गुरु संत डॉक्टर गुरमीत ram rahim सिंह जी इंसा द्वारा भेजे गए सातवें पत्र में पूज्य गुरु जी ने कोरोना के नियमों के प्रति व वैक्सीन लगवाने के लिए जागरूक रहने और लोगों को जागरूक करने के दो कार्य dera sacha sauda के मानवता भलाई के कार्यों में जोड़ दिए, जिससे अब dera sacha sauda के मानवता भलाई के कार्यों की फहरिस्त एक सौ सैंतीस तक जा पहुंची है। इस फहरिस्त में जुड़े इन नए कार्यों पर dera sacha sauda की साध संगत पूरी तरह अमल कमाने में जुट गई है। रोजाना हजारों की तादाद में लोगों को मास्क बांटे जा रहे हैं, उन्हें वैक्सीनेशन के लिए जागरूक किया जा रहा है। इसी क्रम में सिरसा के एक पिता पुत्र ने अनोखा तरीका निकाला है लोगों को जागरूक करने का। आइए देखते हैं। लवकेश जी, SachKahoon में बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद जी।
लवकेश जी, सबसे पहले ये बताइए, एक सौ छत्तीसवां कार्य क्या है जिसके बारे में आपने अपनी पूरी गाड़ी पर पोस्टर लगाए हैं, लोगों को जागरूक कर रहे हैं?
अ, सर अ, जैसे ही गुरुजी का पत्र मुझे मिला, अ, सबसे पहले बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई, जिसमें एक छ-, एक सौ छत्तीसवें कार्य का जिक्र ये था कि, अ, कोरोना वैक्सीन लगवाएंगे, अ, लगाएंगे, दूसरों को भी लगवाने के लिए प्रेरित करेंगे और, अ, जितना संभव हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मास्क के लिए भी, अ, ये जो एक सौ सैंतीसवां कार्य साथ में ही है, तो इन दोनों को ही ध्यान में रखते हुए मैंने अपनी तरफ से एक कोशिश की है।
जी, आपने गाड़ी पर पोस्टर लगाए हैं, अब जब सड़क पर आप निकलते हैं, लोग देखते हैं, लोग बात करते हैं, कैसा आप कैसे उन्हें गाइड करते हैं और अब तक क्या किया है? जब से जब से पूज्य गुरुजी ने वचन किए हैं तब से लेकर अब तक आपने क्या-क्या किया है?
जी, अ, सबसे पहले तो, अ, जैसे ही पत्र मिला, ये जो एक सौ छत्तीस और एक सौ सैंतीसवां कार्य है, सबसे पहले तो पहले हम मास्क, अ, और ज़्यादा अपने आप में सख्ताई, अ, से पूरी फैमिली ने ही मास्क, अ, और वैक्सीन तो हमने लगवा रखी थी, उनकी प्रेरणा पहले से ही है। तो सबसे पहले हमने क्या किया कि मेरे, अ, मन में आया कि क्यों ना जैसे इसी जो गुरुजी की शिक्षा है जल्दी से जल्दी इसको अमल में लाया जाए, तो ज़्यादा से ज़्यादा जैसे उन्होंने मैसेज दिया कि आप लगवाएं मास्क, अ, वैक्सीनेशन लगवाएं और मास्क के लिए प्रेरित करें। तो मैंने गाड़ी में पोस्टर मेरे मन में आया तो गाड़ी में पोस्टर लगवाए। इन, इनफैक्ट मेरे घर के आगे भी पोस्टर लगा हुआ है, मेरे एटीएम कार्ड भी मैंने चेंज करवा दिया, उसमें गुरुजी की फ़ोटो और साथ में ये जो एक सौ छत्तीसवां, एक सौ सैंतीसवां कार्य है उसको ऐड किया है। अ, जैसे ही मैं गाड़ी लेके निकलता हूँ, लोगों की, अ, अ, अचानक ही आंखें, अ, फोकस होती हैं, वो देखते हैं कि ये क्या है, वो उसको पढ़ते हैं, मतलब एक अलग ही उमंग उनमें दिखती है। और हाँ, कहीं ना कहीं पॉकेट में हाथ मारने लग जाते हैं कि मास्क मेरा कहाँ है, मैंने लगाना है, या ढूंढने लग जाते हैं। तो जैसे ही मैं, अ, ऑब्जर्व करता हूँ कि इनके पास मास्क नहीं है, कोई ज़रूरतमंद है जैसे मैसेज में लिखा हुआ है, तो उनको मैं गाड़ी में मास्क की एक बॉक्स रखा हुआ है, मास्क उसमें से निकाल के उनको दे देता हूँ, तो वो मास्क लगा लेते हैं। तो एक अंदर एक सेटिस्फेक्शन होती है, ठीक है कि हमारी वजह से 10 20 50 100 कुछ लोगों ने मास्क लगाया और मेरे बेटे ने भी इसमें साथ में कंट्रीब्यूट किया और उसने बच्चे ने, आप देखोगे वीडियोस में कि सबको मास्क बांटा। और वैक्सीनेशन के लिए हमने इसमें आप कार में देखोगे कि वैक्सीन के लिए मैंने क्या किया है कि आ, किसी को भी ज़रूरतमंद है या बुज़ुर्ग है तो वैक्सीन के लिए फ्री कार सेवा, तो उनको हाँ।
अच्छा, आ, आप, आप अपनी कार से बुजुर्ग को या जो जा नहीं पाएगा उसके लिए फ्री लेके जाते हैं जा, जो टीकाकरण केंद्र है वहाँ तक।
जी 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 आ, ऐसे ही मैं कार लेके जा रहा था तो रास्ते में एक पर्सन आ, मतलब एक ठीक है वो फ्रूट सेलर है, उसके पास टाइम नहीं था और पहले उसके पास आधार कार्ड नहीं था, तो वो कह रहा है कि सर ये आपकी कार में लिखा हुआ है, क्या मेरी वैक्सीन लगवा दोगे? मैंने कहा ज़रूर लगवा देंगे, मेरा आज ही आधार कार्ड बना है, पहले नहीं था, तो अब मुझे पता भी नहीं कहाँ लगेगा। तो उसको मैंने सुबह का टाइम दिया और नेक्स्ट डे उसको वैक्सीन के लिए ले गए हम। वैक्सीन के लिए लोगों को प्रेरित किया जा रहा है और मास्क भी साथ में ही बांटे जा रहे हैं।
तो सबसे पहले ये ज़रूर बताइए कि आप करते क्या हैं, कहाँ रहते हैं आप?
जी आ, सर मैं आ, सिरसा में एम एस जी कॉम्प्लेक्स है, विलेज शाह सतनामपुरा में, वहाँ पे आ, मेरी qualification as a M B A marketing and H R है और एज ए प्रोफेशन मैं एच आर में ही हूँ और साथ में अपना इंश्योरेंस का भी काम है। तो काफ़ी टाइम से गुरुजी के वचन आ रहे हैं टाइम टू टाइम कोरोना के लिए कैसे मोटिवेट करना है कैसे, तो आ, मैंने जितना मेरी स्किल्स हैं, जितना गुरुजी की शिक्षा मेनली तो उनके ही आशीर्वाद से तो इसको मैं कर पाया हूँ।
इसके अलावा क्या क्या किया है, गाड़ी के अलावा और क्या क्या चीज़ करते हैं?
हाँ सर, इन दोनों कार्यों को ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंट करने के लिए गाड़ी के अलावा घर के आगे भी पोस्टर मैंने लगवाया है, फ्लैक्स लगवाई है और अपने एटीएम कार्ड को भी कन्वर्ट करवाया है। बैंक में ऑप्शन होती है एक्सप्रेशन डेबिट कार्ड की। इसके अलावा बच्चे की टी शर्ट में, मेरी टी शर्ट में और इसके अलावा और भी दो तीन जैसे हम मार्केट में कहीं भी जाते हैं, मेरे ऑफिस में ही भी मैंने पूरा उसका लुक चेंज कर दिया, आप वीडियो में देखेंगे उसमें ये जो दो कार्य हैं उनको फोकस करके इमेजेस डाल के मास्क और कोरोना के लिए मोटिवेट किया है। तो इस तरह से मैंने अपनी तरफ से एफर्ट किया है। जी।
जिस तरीके से कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं, तीसरी लहर जो पूरी तरह भारत में आ चुकी है, आप क्या मानते हैं ये जागरूकता पूज्य गुरुजी ने जो एक, एक और नया कार्य चला दिया, क्योंकि संत हमेशा दूरदर्शी सोच लेकर चलते हैं, पहले ही बता देते हैं क्या होने वाला है, तो आप जागरूक रहे।
जी।
समाज को कितना फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि dera प्रेमी अब जागरूक, आपके अलावा बहुत से लोग ऐसे सामने आ चुके हैं जो जागरूक कर रहे हैं, कितना फ़ायदा आप देखते हैं समाज को होगा?
जी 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 जैसे आ, हम सब जानते हैं कि आ, dera sacha sauda के करोड़ों अनुयायी हैं, तो वो करोड़ों लोग हम आज भी आप देखोगे कुछ बसेस में जाके मास्क बांट रहे हैं, रेलवे स्टेशन पे भी मैंने जाके मास्क बांटे हैं, इस कार को ले गए थे और साथ में मेरे एक फ्रेंड भी थे। तो ऐसे करके हम देख रहे हैं कि करोड़ों लोग इसमें लग पड़े हैं और हर बार कोई भी आपदा आती है तो संतों की तरफ से सर हम सब जानते हैं कि इन खास करके dera sacha sauda के गुरु जी की तरफ से, चाहे वो कहीं भी बैठे हों, कहीं भी हों, हमारे से थोड़ा दूर भी हों, लेकिन उनकी तरफ से टाइम टू टाइम हमारे लिए गाइडलाइंस आती है समाज को समाज को कहीं ना कहीं आगे बढ़ाने के लिए, बुराइयों से, बीमारियों से बचाने के लिए टाइम टू टाइम हमारे लिए कोई ना कोई ऐसे मानवता भलाई के कार्य आते रहते हैं और उससे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आता है। मेरा ये मानना है, हज़ारों लाखों लोगों का मानना है कि इतना असर है, लोग आज खुद कहते हैं कि dera sacha sauda की पहल से ही किसी भी ऐसे अच्छे कार्य को गवर्नमेंट के साथ सहयोग करके बहुत ही अच्छे ढंग से किया जा रहा है। जी।
जी जी। आ, अंतिम में जो लोग आपको देख रहे हैं, जो दर्शक आपको देख रहे हैं, उनके लिए आप उनके लिए क्या कहना चाहेंगे ताकि वो अवेयर हों? बहुत से लोग मास्क अभी भी नहीं पहनते, बहुत से लोग अभी भी वैक्सीनेशन से दूर भागते हैं, उनके मन में बहुत सारे वहम हैं, उनके लिए क्या कहेंगे?
जी जी। जी जी जी। सर, मेरी एक यही रिक्वेस्ट है जो 136 और 137 कार्य में आप देख रहे हो कि मास्क ज़रूर लगाएं। मास्क लगाने से इनफैक्ट अभी तो सर्दी का टाइम है, आपको ठंड भी नहीं लगेगी नाक वाले एरिया में। कोरोना एक बहुत ही ज़्यादा स्पीड से एक्सपोनेंशियल ग्रोथ भी हो सकती है नज़दीक आने वाले टाइम में इसकी, जैसे जिसमें बहुत ज़्यादा कंट्रीज़ में हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा डेथ्स होती हैं। वैक्सीनेशन एक हमारे लिए इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए प्रोटेक्शन है। गुरुजी ने मोटिवेट किया, इनफैक्ट उन्होंने खुद जिक्र भी किया, हमने कोविड शील्ड लगा ली है और आप भी लगवाएं। उनको उन्होंने एक प्रैक्टिकल अपनी तरफ से बताया है कि आप इसको करें, क्योंकि देखो लास्ट टू लास्ट टाइम भी लास्ट दो तीन साल से हम देख रहे हैं चल रहा है। मेरी पूरी फैमिली में किसी को कोरोना नहीं हुआ, हमने प्रिकॉशंस ली, गुरुजी के टाइम टू टाइम जो भी गाइडलाइंस आती रही, जो भी उनकी शिक्षा है हम उसको फॉलो किया, मास्क, सैनिटाइजेशन या फिर दूरी बना के रखना। तो मेरी यही आप सबसे गुजारिश है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंट करें अपनी लाइफ में, क्योंकि हेल्थ इज़ वेल्थ. हेल्थ है तो उसके बाद ही हम आगे कुछ भी कर पाएंगे।
जी जी बिल्कुल।
Thank you.
वहीं इंसानियत के कार्यों के क्रम को आगे बढ़ाते हुए महाराजा अग्रसेन मेडिकल कॉलेज अग्रोहा के head department of surgery professor Swapnil Garg व शाह सतनाम जी स्पेशलिटी अस्पताल के नेत्र रोग विशेषज्ञ डाॅ मोनिका गर्ग ने पूज्य गुरु संत डॉक्टर गुरमीत ram rahim सिंह जी इंसा की पावन शिक्षाओं पर चलते हुए अपने शरीरदानी पिता कृष्ण कुमार गर्ग की पहली पुण्यतिथि पर लोक भलाई कार्य कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। प्रोफेसर स्वप्निल गर्ग व उनकी धर्मपत्नी डाॅ मोनिका गर्ग ने पहले शाह सतनाम जी स्पेशलिटी अस्पताल स्थित पूज्य Bapu Magar Singh ji international blood bank में जाकर रक्तदान किया। वहीं इसके बाद पूरा गर्ग परिवार जरूरतमंदों की मदद करने हिसार रोड स्थित भाई कन्हैया आश्रम में पहुंचे। परिवार द्वारा आश्रम में करीबन 280 विशेष आवश्यकताओं वाली महिलाओं, पुरुषों व बच्चों को दोपहर का भोजन खिलाया गया। सचखंडवासी कृष्ण कुमार गर्ग की धर्मपत्नी कमलेश गर्ग, उनके बेटे स्वप्निल गर्ग, रमनीक गर्ग, निधि गर्ग, श्वेता गर्ग सहित पूरे परिवार ने भाई कन्हैया आश्रम के लंगर हाल में एक एक महिला, पुरुष व बच्चों को अपने हाथों से हलवा व लंगर भोजन करवाया। प्रोफेसर स्वप्निल गर्ग ने कहा कि पूज्य गुरु संत डॉक्टर गुरमीत ram rahim सिंह जी इंसा ने हमें यही शिक्षा दी है कि ज़रूरतमंद लोगों की मदद करना ही सच्ची इंसानियत है और हम अपनों की याद में रक्तदान सहित अन्य भलाई के कार्य करते हैं, यही उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि होती है।
आज मेरे पूज्य पिता खंडवासी श्री कृष्ण कुमार गर्ग जी की प्रथम बरसी पर हम सतगुरु जी की पावन प्रेरणा के अनुसार यहाँ पर कन्हैया, भाई कन्हैया आश्रम में दीन दुखियों को दोपहर के भोजन को खिलाने की सेवा के लिए आए हैं। जैसा कि पूज्य गुरु संत गुरमीत ram rahim सिंह जी ने हमेशा ही सेवा का प्रेरणा और भाव दिया है कि ज़रूरतमंदों की सेवा की जाए, तो निःशुल्क को सुबह सुबह आज हमने पहले शाह सतनाम जी स्पेशलिटी हॉस्पिटल अस्पताल के ब्लड बैंक में जाकर दो यूनिट ब्लड दान दिया, जो कि ज़रूरतमंद मरीजों को काम आए। उसके बाद आज ये दोपहर में यहाँ पर आश्रम में जो निशक्त जन हैं, यहाँ पर ज़रूरतमंद है, जो अपंग, अपाहिज, लाचार, इन सभी को दोपहर को भोजन की व्यवस्था की गई है। और सतगुरु जी के चरणों में यही अरदास है कि हे मालिक, ऐसे ही आगे सेवा के कामों में बढ़ चढ़कर बनाए रखे।
अब बात आज की सुर्खियों की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्टार्टअप इकाइयों को नए भारत का आधार स्तंभ बताते हुए शनिवार को कहा कि हर साल 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस के रूप में मनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आगामी विधानसभा चुनाव में गोरखपुर शहर से चुनाव लड़ेंगे, जबकि उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य कौशाम्बी जिले की सिराथू सीट से चुनाव मैदान में उतरेंगे। बहुजन समाज पार्टी बसपा प्रमुख मायावती ने शनिवार को अपने जन्मदिन पर उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के पहले चरण की अट्ठावन सीटों में से तिरपन प्रत्याशियों की घोषणा कर दी। निर्वाचन आयोग शनिवार को बैठक कर यह तय करेगा कि उसके द्वारा सार्वजनिक रैलियों, रोड शो पर लगाए गए प्रतिबंध जारी रखने चाहिए या नहीं। कोविड 19 वैश्विक महामारी संबंधी हालात के मद्देनजर राष्ट्रीय राजधानी में इस साल 26 जनवरी को गणतंत्र परेड दिवस के दौरान करीबन चौबीस हजार लोगों को उपस्थित होने की अनुमति दी जाएगी। सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे ने शनिवार को कहा कि भारतीय सेना का संदेश साफ है कि वह देश की सीमा पर यथास्थिति में एक तरफा बदलाव की किसी कोशिश को कामयाब नहीं होने देगी। देश में पिछले 24 घंटे में कोविड 19 के दो लाख अड़सठ हजार आठ सौ तैंतीस नए मामले सामने आने से संक्रमितों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ अड़सठ लाख पचास हजार नौ सौ बासठ हो गई है। इनमें से कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन स्वरूप के छह हजार इकतालीस मामले भी हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह जानकारी दी। दिल्ली की गाजीपुर फूल मंडी में एक लावारिस बैग में आरडीएक्स और अमोनियम नाइट्रेट से भरा आईईडी मिलने के एक दिन बाद वहां सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। जम्मू कश्मीर प्रशासन ने कोविड 19 मामलों में वृद्धि के बीच शनिवार से केंद्र शासित प्रदेश में सप्ताहांत के दौरान गैर जरूरी आवागमन पर पूरी तरह रोक लगा दी है। कोरोना का टीका नहीं लगवाने के कारण वीजा दूसरी बार रद्द होने के बाद दुनिया के नंबर एक टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच फिर आवर्जन हिरासत में हैं, जबकि वीजा रद्द होने के खिलाफ उनकी अपील पर सुनवाई उच्च न्यायालय में होगी। नमस्कार।